हम अपने भाग्य के निर्माता खुद है डेस्टिनी इस इन माई हैंड इस पर हम बात करेंगे कि हम जर्नली और अपनी डेली लाइफ में क्या सोचते हैं कभी हमारे पास कुछ दुख की परिष्थिती आ गई या कुछ बहुत दुख मिला संकत आ गया तो हम बहुत परिशान हो जाते हैं और कहते हैं कि मेरे भाग्य म तो यही लिखा था भाग्वान ने मेरे भाग्य में ऐसा लिखा और एक्जामपल अगर किसी के घर में किसी बच्चे ने शरी छोड़ दिया तो लोग क्या कहते हैं धरवाले दुखी होकर भाग्वान ने हमारा बच्चा छीन लिया हाना तो हम जर्नली क्या करते हैं जब हम दुखी होते हैं या कोई कस्ट या बिमारी या कुछ ऐसी समस्या हमारे सामने आती हैं तो हम भगवान को दोश देने लगते हैं कि भगवान ने हमारे साथ ऐसा किया अब इसको हम आपके सामने क्लियर करेंगे सिद्ध करके बताएंगे कि भगवान हमारे साथ कभी गलत नह नहीं कहा जा सकता देखिए आप भगवान को क्या कहते हैं Godfather Godfather कहते है Father का मतलब वो हमारा पिता है और हम उसके बच्चे हैं तो अगर जैसे घर में माबाप और बच्चे होते हैं तो अगर मात पिता को बोला जाए आप अपने बच्चे का भागय लिखो तो बच्चा भागय तो माबाप अपने बच्चे का भागय कैसा लिखेंगे हर बच्चे का भागय बैस्ट ते बैस्ट लिखेंगे तो कि हर माबाप चाहता है मेरे बच्चे का भागय उज्वल हो स्रेश्ट हो है न ये practical में तो वो भी हमारा पिता है या वो ऐसे करेगा घर में 4 मेंबर है एक का बहुत अच्छा लिखेगा एक का भग एक कम अच्छा लिखेगा एक का थोड़ा-थोड़ा खराब करेगा ऐसा कोई माबाप करेगा नहीं करेगा हर मात-पिता यही चाहते हैं मेरे बच्चे का भाग्य स्रेष्ट हो उज्वल हो तो ये तो अब हम भगवान को भी Godfather कहते हैं बलकि पूजा में भी बोलते हैं तुमी हो माता पिता तुमी हो तुमी हो बंदू सका तुमी हो तो जब वो हमारा मात-पिता है तो हम उसके बच्चे हो गए तो वो एक मात-पिता होते हुए हम बच्चों का भाग्य खराब कर सकता है वो हर बच्चे का भाग्य अगर उसे भाग्य लिखना होगा तो वो हर बच्चे का भाग्य स्रेष्ट लिखेगा अच्छे ते अच्छा लिखेगा आप agree हैं इस बास से अब आप बताईए लेकिन हम सब का भागय तो अलग-अलग होता है हम एक family में भी अगर चार भाई भेन हैं वो भी एक मात-पिता के ही बच्चे हैं तो उन सब का भागय भी अलग-अलग होता है किसी का अच्छा होता है किसी का थोड़ा कम होता है किसी का तो different होता है हरे का भागय डिफरेंट है तो आप बताईए इसका मतलब है कि भगवान तो हमारा भागय नहीं लिखता तो कर्मों की गुहिय गती कहते हैं जैसा करम हम करते हैं उसका फल हमें जरूर मिलता है अच्छे करम का अच्छा फर्म मिलता है जिसको हम सुकर्म कहते हैं और बुरे करम का बुरा फल मिलता है ये law of करमा है ये करमों की गती है ये fixed है इससे कोई नहीं बस सकता अच्छा करेगा तो अच्छा पाएगा ही यह 100% सत्य है होना ही है और अगर हम कुछ गलत करेंगे तो उसका result भी हमें भोगना पड़ता है यहाँ पर हमारा भाग्य बनता है तो पहली चीज यह decide हो गई कि भगवान हमारा भाग्य नहीं बनाता भगवान हमारा भाग्य नहीं लिखता अगर वो लिखेगा तो सब बच्चों का भाग्य अच्छे ते अच्छा लिखेगा लेकिन हम सबका भाग्य अलग-अलग होता है हम भाई भेन हैं फिर भी हमारा भाग्य अलग-अलग है सबके करम अलग-अलग होते हैं तो सब की करम का प्रभाब वो जो होता है वो हमारी destiny बनाता है जैसे केते हैं ना कि सब का पुन्यों का सब का एक account खुला हुआ है भगवान के पास सब का account है कहते हैं न हम भगवान के पास जाएंगे तो क्या मूँ दिखाएंगे या हमने क्या किया है तो हर एक का एकाउंट जैसे बैंक में आप एकाउंट खुलते हो ना ऐसे ही हम सब का individual एकाउंट खुला हुआ है भगवान के पास उसमें जो हम अच्छा करम करते हैं उसका अच्छा फल क्रेडिट हो जाता है जमा हो जाता है और जो करम हम गलत करते हैं उसका फल मतलब माइनस हो जाता है जैसे रुपे एड किये तो जमा हो गए रुपे निकाल दिये बैंक से तो माइनस हो गए तो balance कितना बचा? ऐसे ही हम सब का balance, account उस परमात्मा के पास खुला है और God को truth कहते हैं God is truth भागवान सत्य है वहाँ कुछ भी जूट असत्य चल नहीं सकता तो जो हम अच्छा करम करते हैं वो उसमें add हो जाता है और जो गलत करम करते हैं accordingly वो हमारे account से minus हो जाता है तो हमारा भागय कौन लिखने वाला है? हम खुद अपने भागय के निर्माता है हम अपना भागय खुद लिखते हैं तो जितना जितना हम अच्छे करम करेंगे हमारा भागय अच्छा बनता जाएगा और जितना जितना हमसे गलत करम होंगे हमारा भाग्य माइनस में जाता जाएगा तो ये हमारे उपर डिपेंड करता है कि हम कैसे करम करें अब हम चाहते हम सभी हैं कि हमसे अच्छे करम हो हमसे हर कारे श्रेस्ट हो अब इस पर विचार करो ये हर कारे हम से स्ट्रेस्ट हो उसके लिए हम क्या करें उसके लिए हमारी सोच वो important है हम कैसा सोचते हैं कहते भी है न कि जैसा हम सोचेंगे वैसा हम बनेंगे तो सोच माने हमारा हर थौट हमारा हर संकल्प कैसा है उसको हमेच चेक करना है कि हमारे मन में अनीको विचार चलते रहते हैं कुछ अच्छे विचार भी चलते हैं कुछ गलत विचार भी चलते हैं क्योंकि माहल का प्रभाव है न कल यूग चल रहा है तो negative ज़्यादा है कल्यूक का मतलब ही है कल्हय का यूग जिसमें नेगेटीव भूद जादा होता है और पॉजिटिव भूद कम होता है तो हट तरहां की विचार हमारे मन में चलते हैं तो हमें अपने को ही चेक करना है अपने भागे को अच्छा बनाने के लिए मुझे खुद पर कारे करना है अपने आप पर और आज कल हम क्या करते हैं अपने आप पर काम नहीं करते हैं दूसरों को देखते रहते हैं वो ये कर रहा है, वो ये कर रहा है वो ठीक होना चाहिए, वो गलत है उसको ठीक करना है ये सब हम outer work कर रहे हैं और दूसरों पर काम कर रहे हैं अब हमें क्या करना है उन सब को छोड़ दो वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं मेरे भाग्या मेरे करने से बनेगा तो मुझे अपने को चेक करना है मुझे हर अपनी सोच को चेक करना है कि मेरी सोच सही है मेरी सोच मेरे लिए सही है और औरों के लिए भी सही है इस पॉइंट पे हम जब काम करेंगे तो हमारा उद्धार होने लगेगा हमारा बैटर मेंट धीरे धीरे और हम बैटर होते जाएंगे तो हम दूसरों पर काम करने की वज़ाए स्वप पर काम करें अपनी सोच पर काम करें अपने लिए भी अच्छा सोचें और दुसरों के लिए भी अच्छा सोचें यहां तक कि जो हम से बुरे से बुरा भी हमारे साथ करता है उसके लिए भी अच्छा सोचें जब हम इस लेवल पर काम करेंगे तो हमारी लाइफ में चैन भी आएगा, खुशी भी आएगी, सुकून भी आएगा और सबसे पहले खुशी किसे मिलेगी अच्छा काम करने से? मुझे खुद को, दूसरों को बाद में मिलेगी, पहले मुझे खुद को खुशी मिलेगी और मेरा और अच्छे करम करने से अच्छे सोचने से मेरा खाता पुन्य का खाता भी बढ़ता जाएगा तो अपनी सोच पर काम करना है इसलिए कितने कितावे लिखी हो ही है पॉजिटिव सोचो हम बोलते भी रहते हैं positive सोचो positive सोचो कितने किताबें है positive सोच पर हम बोलते ही है positive सोचो क्या हम checking करते हैं कि हम कितना positive उस पे concentrate करें positive सोच रहे हैं या negative सोच रहे हैं आप खुद एनिलाइज करेंगे, हम जादा से जादा नेगेटिव सोचते हैं, और हमारा उसी सोच पर आकर्शन होता है, क्योंकि माहौल है बैसा, तो हमें पॉस करना है, और अपने ही संकल्प को चेक करना है, क्यों सा पॉजिटिव है, अगर नेगेटिव है, तो उसको पॉ पॉजिटिव में बदलते रहो, तो जब सारे पॉजिटिव हमारे संकल्प पॉजिटिव हो जाएंगे, हमारी सोच पॉजिटिव हो जाएगी, तो जैसा संकल्प हम करते हैं, वैसा ही संसार हमारा बनता जाता है, अभी हम नेगेटिव सोच रहे हैं, तो हमारे आसपस क्या हो गया दुख अशान्ती पीडा बिमारी क्योंकि हम खोदी नेगेटिव सोच रहे हैं तो ये ऐसा माहौल बन गया और जब हम पॉजिटिव पॉजिटिव ही सोचने लगेंगे अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी तो हमारे आसपास का वायू मंडल भी पॉजिटिव ह हो जाएगा क्योंकि जो मेरे अंदर से वाइब्रेशन निकलेगी उसका प्रभाव हम घर पर रहते हैं तो घर के फैमिली मेंबर्स पर पड़ेगा आसपास के वायू मंडल पर पड़ेगा तो वो चार्ज हो जाएगा हमारी अच्छी सोच से हमारा वायू मंडल भी चार्ज सोचने हैं तो कोई भी हमारे साथ कितना भी गलत क्यों न करे हमें अच्छा सोचना है इसके लिए एक वर्ड है sorry और thank you दो वर्ड है इंगलिश के जो बहुत ही अच्छे लगते हैं मुझे कि अगर आपके साथ कोई अच्छा करता है तो उसे thanks बोलो तुरंत thank you उसको भी सु मिलेगा और अगर कुछ मुझे से गलती हो गई तो तुरंत sorry बोल दो ये भी हमारे दो वर्ड बहुत काम करते हैं जिससे हम बहुत चीजों से safe हो जाते हैं तो अपने सोच को परिवर्तन करना है positive बनाना है देखिए जैसे हमारी हमारी सोच होती है न वैसा ही हमने कोई positive संक होता है वैसे हमारे अंदर feeling आती है और जैसा संकल्फ होगा वैसा ही हमारा action होता है वैसा ही हमारा करम होगा जैसा हम सोचेंगे वैसा ही हमसे बोल निकलेगा वैसा ही हमारा करम होगा और जैसा हम रोज करम करेंगे वो करम हमारा क्या बन जाएगा habit बन जाएगा आदत बन ज और वो आदत बनते बनते वो हमारा संसकार बन जाता है और जैसे हमारे संसकार होंगे वैसा ही हमारा संसार बन जाएगा मतलब मेरी destiny बन जाएगी मेरा भाग्य बन जाएगा तो starting कहां से करनी है सोच से positive सोचेंगे तो भाग्य भी उज्वल होगा negative सोचेंगे तो भाग्य भी इसलिए positive सोचो तो बोल भी positive होंगे करम भी positive होंगे संसकार भी positive अच्छे बनेंगे और वैसा ही संसार बन जाएगा तो अपने सोच पर attention दे हमेशा positive अपने लिए और दूसरों के लिए सोचें और शान दे